पान लगा दे मेरे लिए कत्था चूना मार के।
अम्मा, मुझे भी एक पान दो ना, मैं भी खाऊँगी। बच्चे पान नहीं खातो हैं बिटिया, दांत खराब हो जाएगा। ठीक अम्मा, पान नहीं खाऊँगी, टॉफी तो खा सकती हूँ, वही दे दो। बोला ना, ये सब चीजों से दांत खराब हो जाएगा, चुपचाप खड़ी रह।
भाभी जी पान लगाई दो कत्था चूना डाल के।
हाँ अभी लगातो हैं। ई लियो।
आंटी मुझे भी एक पान दे दो मीठा वाला।
बच्चे लोग पान नहीं खाते हैं मोटे, है ना अम्मा? चुप कर, एक दिन ही लड़की पूरा धंधा पानी चौपट करवाएगी। अभी बनाकर देतो है बिटवा तुमरो मीठो पान। ई लियो। अम्मा चिंटू खा सकता तो मैं भी खाऊँगी, मुझे भी दो। आहा, मुझे भी दो।
बड़ी आई थी मेरी नकल करने वाली बच्ची कहीं की। आंटी एक और पान देना, इस बार थोड़ा ज्यादा मीठा डालकर।
ई लियो बिटवा।
देख चिंकी, बहुत मीठा है।
रुक रुक, तुझे बताती हूँ।
आंटी देखो चिंकी मार रही है।
तू सुधरियो नहीं, झगड़तो रहियो सबसे पूरो दिन। अम्मा मुझे भी पान दो, तब मैं झगड़ा नहीं करूंगी। ई लियो। अच्छो है अम्मा, मीठो मीठो।
भाभी जी पान लगाई दो, लौंग इलायची तेजपत्ता दालचीनी सब मसाला डालकर। पिंकी बता कौन सा पान लगवाऊं तुम्हारे लिए?
मैं पान नहीं खाती हूँ, टॉफी ले दो मेरे लिए।
आंटी एक डब्बा टॉफी दे दो मेरी पिंकी को। तू क्यों देगा मेरी बेटी को टॉफी? अंकल ये मेरी दोस्त है ना, इसलिए।
चिंटू मैं भी तो तुम्हारी दोस्त हूँ, मुझे भी टॉफी खिलाओ ना।
नहीं नहीं मैं तुझे नहीं खिलाऊंगा। हम्म।
नहीं खिलाएगा मोटे तो चल निकाल मेरे पैसे।
हाँ हाँ बता कितने पैसे हुए तेरे?
पूरे तीन सौ रुपया हुआ है।
तीन सौ कैसे हुए? मैंने तो बस दो ही पान खाया है।
बिटवा दो पान का और एक डब्बा टॉफी, कुल मिलाकर तीन सौ रुपया हुआ है तुमरा।
वो टॉफी पिंकी ने नहीं लिया, अंकल ने मना कर दिया है, है ना अंकल? अरे नाही बिटवा, तुम इतना प्यार से दई रहो है तो हमरो बिटिया काहे मना करेगी? ले लो बिटिया ले लो। क्या? मैंने तो ऐसे ही कहा था।
फंस गए ना मोटे, बड़े आए थे टॉफी खिलाने वाले।